आज मैं आपके लिए लेका आए हूँ brand new marlin spare 10 अगर आप मेरा नाम लोगे तो आपको ही cycle पड़ेगी मात्र hello guys welcome back to my another vlog तो भाई स्वागत आप सभी का मेरे एक और नए vlog वीडियो में और जैस्रीराम भाई सभी को और आज अपने vlog कुछ हटके होने वाला है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेका आए हूँ brand new marlin spare 10 तो आज भाई पूरा vlog इसके उपर रहेगा इसकी specification बताऊंगा सब कुछ बताएंगे दीरे दीरे आईए सिस्टार्ट करता है cinematic के साथ मैं इसके specification बताता हूँ आपको और इसका rate और कहां पर मिलेगी है कहां पर अब लेवाल है यह मैं बताऊंगा वीडियो के end में तो end तक जरूर देखना इसको पूरा तो आओ जरा इसके specification आते हैं सबसे पहले तो यह है अपनी माल इन इस पर 10 जो कि आती है ग्रे कलर में और दूसरा इसमें यह है कि इसको हैंडल बार है 760 mm का है जो कि हलका सा कर्व है इस टेट में नहीं आता है प्रॉपर हलका कर वात है और इसको जो फ्रेम सैज ऑप है सबके लिए एकर कंफ़रेबल है एकक्सी बाइक्स होती है और जिसको नहीं पता कि एकक्सी क्या होती है उसे में बताolly वो जो है cross country racing bikes होती है तो mainly यह उसके लिए use है तो भाई मैंने मोटा मोटा आपको बता दिया है अब आते हैं इसकी बारीकी पर है तो करें फिर शुरू आजो आपको hydraulic brakes मिलेंगे जो कि है टेक्टरो के और इसमें shifter जो है एकी side मिलता है क्योंकि 1-10 है इसमें जो है disc rotor जो है आगे का 180 mm और जो back का है वो आता है आपका 160 mm और इसके जो disc rotor है ये भी टेक्टरो के हैं और साथ में आते है SR Santur के suspension जो की बहुत ही जबर्दस नहीं पर performance देता है suspension वही अपना hydraulic lock-in lock-out के साथ आता है ये ठीक है और pre-load के साथ और जो इसमें मेरे को सबसे खास लगाना वो है इसका जो crank set है जो कि ये आता है एकदम hollow crank set कहते हैं इसको इससे मतब cycle थोड़ी सी light weight भी हो जाती है इससे ये ज़्यादा benefit होता है इसके shifter पे जो कि हैं Simano Dior के और जो इसके drive train है यह पूरा completely Simano Dior का है बस इसके crank को छोड़ के ओके और बाकी इसका थोड़ा मोटा बता देता हूं मैं जो फर्स्ट गियर देख रहे होंगे आप जिसको मतब मैं नॉर्मल आ रहा हूं यह जो इसका फर्स्ट गियर है इसमें 46 तीथ और जो इसका फ्रेंट है इसमें 36 तीथ और जो इसका सबसे लोएस्ट है यह देख रहा हूंगे आप मतब जो इसमें 10th कियर है उस पर आते हैं अपके 11 तीथ अब इसको मतलब structure देख सकते हूं बैटने का एक्टम जैन्मिन है मतलब कोई भी से चला सकते है और बाकी वील को साइज है यह है 29 इंच और उससे के साथ हम निकलते हैं भार लोकेशन चेंज तो गाइज अभी हमने करती है लोकेशन चेंज जो कि आप पीछे देख रहोंगे बड़ा ही क्याड़ा व्यू है और सामने भी इस बाकी में इसका बताइशा है 29 इंच के जो है दोनों वील है और साथ में इसका आता है मैक्सिस का टायर जो कि बहुते ही ज अब थोड़ा इसका पब्लिक रियक्शन देते हैं यहां पर मतलब भाई लोग थे यहां पर फोटो शूट बगर कर आ रहे तो मैंने इनको एक बाई को बोच्छा कि मतलब लोक में बताना जरा कैसी लग रही है तो बाई जड़ा सब बताएंगे कि मतलब आपको कैसी लगी cycle दिखने में तो बस यही पूछना था बाकी साथ में दूसर भाई जी जरा आप भी बता दोगे कि मतलब कैसी लग रही है आपको दिखने में बढ़ी है ओके थैंक यू बाई ओके तैंक यू बाई तो बाई साथ में आपके सब पब्लिक रियक्शन भी देखी लिया होगा कि मतलब भाई लोग पर फोटो शूट कर रहे तो मैंने का एक बार बता दो मतलब आपको कैसी लग रही है दिखने में चलाने में तो इतने जल्दी कोई बता नहीं सकता लेकिन फिर भी भाई इन से जैन्वेन रिव्यू लिया तो बता दिया उनना कैसी लग रही है क्या ल को लोकेशन बता देता हूँ बाई क्राफ्ट की जो की है माल देफता दहरा दून में और आप इसे और अल ओवर इंडिया में कहीं से भी करो आपके पास ये डिलीवर हो जाएगी बाकी अगर जब आप इसे खरीद रहे हो और अगर आप मेरा नाम लोगे तो आपको लगी आपको माल लिन टैनिस पेयर और बाकी होप करता हूँ कि ये व्लोग आपको पसंद आया हो तो मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए टाटा बाई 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 लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट और ये वह बताना कि नेक्स वीडियो रिवी वीडियो आप किसका चापते हो